दिखाते हैं Luhansk से आया एक बहुत बड़ा, हम देख सकते हैं कि बहुत बड़ी खबर है और एक विस्फोट हुआ है, एयर स्ट्राइक हुआ है, जिसकी तस्वीर हम आपको दिखाने जा रहे हैं। जरा तस्वीर को देखिए तो आप समझ पाएंगे कितना भयंकर था ये,
लेकिन Luhansk में इस तरीके की एयर स्ट्राइक करने का मतलब क्या है? Luhansk और दोनेत्स्क ये इलाका तो वैसे ही तो ऑलरेडी उनके कब्जे में।
क्योंकि उसका काफी सारा इलाका जो अभी भी रूस के कब्जे में नहीं है, इसलिए
कुछ बचे हुए इलाके हैं जहां पर अभी यूक्रेन की सेना अभी भी है, उनको बर्बाद करने के लिए ये एयर स्ट्राइक वहां पे पिन पॉइंट से।
ये वीडियो अमित हम लोगों ने थोड़ा पहले भी देखा था।
ये कल का वीडियो है, कल का वीडियो है।
तो ये बेसिकली जो रेजिस्टेंस पॉकेट्स रह गए हैं उनको डैमेज किया था।
उनको
लेकिन मैं पिछले वाले वीडियो की बात करूंगा जिसमें कि अटैक हेलीकॉप्टर जा रहा है और नीचे सर्वेलेंस और जो पॉकेट्स ऑफ रेजिस्टेंस है उनको खत्म करने की कोशिश कर रहा है। उसमें खास इंडिकेशन एक बात समझ में आती है कि रशिया का पूरा दबदबा है, एयर डोमिनेंस है।
बिल्कुल।
वरना इस तरह के हेलीकॉप्टर्स अगर आपका एयर डिफेंस सिस्टम एक्टिव है तो वो सिटिंग डक्ट्स की तरह है।
लेकिन साथ में एक चीज और देख रहे थे, उसमें जो कॉन्वॉयज जा रहे हैं उनके फोर्सेस के, उनको वो एक तरह से एयर सपोर्ट भी दे रहे हैं ग्राउंड, जिससे कि ग्राउंड से कोई अटैक ना हो सके और आसपास जो एम्बुश है उसको रोका जा सके।
अमित, मैं जो दर्शकों को बताना चाहता हूं कि उसका एक कंक्लूजन और भी है कि वहां पर यूक्रेनियन एयरफोर्स का कुछ भी नहीं रह गया है, क्योंकि इस तरह हेलीकॉप्टर का मूवमेंट, अगर आपके पास एंटी एयरक्राफ्ट गन्स हैं या मिसाइल्स हैं, ये हेलीकॉप्टर सिटिंग डक्स की तरह हैं
बिल्कुल।
और इसका एक फायदा और भी होता है कि जो टैंक की विजिबिलिटी कम होती है, जब आप हेलीकॉप्टर से ऊपर आ गए, इसका मतलब आप दाएं बाएं बहुत दूर तक नजर रख सकते हैं कि अगर यूक्रेन के ट्रुप्स या कुछ उनके एलिमेंट्स साइड से एम्बुश करना चाहते हैं, हमला करना चाहते हैं, तो उनके ऊपर ये वहीं से हमला करके उनको बर्बाद कर सकें, या कोई अगर स्नाइपर बैठे हैं या कोई उनका रेजिस्टेंस है उसको पिन पॉइंट डिस्ट्रॉय कर सकें।
जो उनकी स्पीड और वो है।
एक एक करके जो लगातार खबरें आ रही हैं वो सिलसिलेवार तरीके से हम तस्वीरों के साथ आपके सामने रख रहे हैं। हमने देखा कि किस तरीके से रूसी दावा ये कहता है कि खेरसों पर उसका कब्जा हो गया है, खार्किव उसका टारगेट कल था, आज है, और कीव उसका टारगेट लगातार बना हुआ है। एयर डोमिनेंस, अपनी एयर सुपीरियॉरिटी वो कैसे दिखा रहा है, उसकी तस्वीरें अब रूसी सरकार की ओर से जारी की गई है। वहीं दूसरी तरफ आप एक तस्वीर देखें ओडेसा में, जो कि एक पोर्ट शहर है, वहां पर कैसे रशियन फ्लीट आगे बढ़ रही है, उसकी ताकत आगे बढ़ रही है। जैसे मनीष आप बता रहे थे कि ये अब विजिबल होने लगी है, पहले ये विजिबल नहीं थी, ऐसा नहीं है कि वो वहां मौजूद नहीं थी, लेकिन अब ये विजिबल होने लगी है और खुद रशिया इसे दिखा रहा है। एक माइंड गेम, एक ताकत का गेम इस वक्त पूरे यूक्रेन में चल रहा है। देखना यह होगा कि क्या यूक्रेन घुटने टेकता है या जंग अभी लगातार और चलेगी। मनीष,
देखिए, ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं ये कीव के उस समय की है जब लगातार सायरन बज रहा था और जितने भी इस समय बड़े जो एरियाज हैं वहां पे लगातार एयर सायरन बज रहा है। बिल्कुल क्लियर है कि अपने फाइटर एयरक्राफ्ट से रशियन फोर्सेस इस समय लगातार ये कोशिश कर रही है और इन एरियाज को डिमोलिश करेगी। अब बात ओडिशा की। ओडिशा की तस्वीर इसलिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि विजिबल तरीके से मिसाइल बोट, साथ में मिसाइल फ्रिगेट, कॉर्वेट, ये सब एक साथ पैकेज के फॉर्म में, यानी आप साधारण शब्दों में समझ लें तो इस समय जो रशियन नेवल पावर है वो दिखाई दे रही है ऑन ग्राउंड। और मुझे बिल्कुल इस बात का अंदेशा है कि ये जो है जो अपने साथ सबमरीन्स भी लेके आए होंगे। और ये तस्वीर खार्किव की है। रूस के हमले से स्कूल की ये इमारत पूरी तरह से बर्बाद हो गई है। इस बिल्डिंग में छात्रों का हॉस्टल था जो अब एक पूरी तरह से खंडर बन गया है। एक बार फिर से आप तस्वीरों पे देखें तो आसपास जैसे ही इस हॉस्टल के ऊपर मिसाइल गिरी, मिसाइल गिरने के बाद यहां पे तबाही की तस्वीर अब सामने दिखाई दे रही है। और ये उस समय की तस्वीर है जब यहां पे मिसाइल अटैक किया गया और यह बताया गया कि यहां पर जो इस समय यूक्रेनियन फोर्स के जवान है वो यहां पर रह रहे हैं, इसीलिए इसे टारगेट किया गया है। और खार्किव पर रूस ने कितनी जबरदस्त बमबारी की है उसे आप इन तस्वीरों से समझ सकते हैं। पूरा खार्किव शहर धुएं के गुबार में इस समय बदल चुका है। चारों तरफ जो मेन रोड है, मेन हाईवेज हैं, वाइटल इंस्टॉलेशंस है, डिफेंस इंस्टॉलेशंस हैं, वो सभी टारगेटेड एरिया के तौर पर इस समय रशियन एयरफोर्स के टारगेट फोल्डर यानी उन जगहों पर हैं जहां पर उनको एक एक करके मिसाइल्स टारगेट करनी है।
खार्किव पर अटैक की एक और तस्वीर दूसरे कैमरे से भी रिकॉर्ड हुई है। ये तस्वीर भी आप देखिए, धुएं का गुबार देखकर आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि वहां पर जो कुछ भी होगा वो पूरी तरीके से मलबे में तब्दील हो चुका होगा। खार्किव की ही खबर हमने आपको बताई, 8 लोगों की जान चली गई, इनमें 2 बच्चे भी शामिल थे। जो उनका इंपॉर्टेंट इलाका है जिसे हम टीवी टावर की बात करें वो भी पूरी तरीके से ध्वस्त हो चुका है।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।